Hello learners, welcome to channel. तो इस वीडियो में हम क्विकली रिवाइज करेंगे मेजरमेंट क्या है मतलब और Type of Measurement Scales यानी Nominal, Ordinal, Interval और Ratio Scale. तो देखिए मेजरमेंट मतलब क्या होता है। मेजरमेंट का मतलब कि किसी भी ऑब्जेक्ट या इवेंट की कैरेक्टरिस्टिक्स को मेजर करके उसको एक न्यूमेरिकल वैल्यू देना, यानी कि assignment of numbers to characteristics of object और इवेंट अकॉर्डिंग टू रूल। यानी कि आप सपोज करें कि आप किसी पर्सन से उसकी एज पूछते हैं तो भाई आपकी एज क्या है, तो एज क्या है कैरेक्टरिस्टिक्स किसकी, पर्सन की, पर्सन यानी ऑब्जेक्ट की। अब वो क्या बताएगा, अब वो बताएगा कि मेरी एज ट्वेंटी है, थर्टी है, फोर्टी है, तो नंबर्स में बताता है। तो that is measurement, assignment of number to characteristics of object और इवेंट। आप कितने न-, लंबाई आपकी कितनी है, तो आप हाइट कितनी है, तो हाइट को आपने बताया कि, अ, सेवन इंच या सेवन फीट। तो इस तरीके से आप जो है उसको नंबर्स में बताते हैं। तो आप सपोज करें कि in response to a question on whether he और she is using the ATM provided by a particular bank branch, the respondent में से यस या नो। यानी कि आपने पूछा किसी डेटा कलेक्ट करने जाते हैं आप रिसर्च, रिसर्च करने के लिए, तो आप पूछते हैं कि क्या आपके द्वारा जो बैंक आपको एटीएम देती है, क्या आप उस एटीएम को यूज़ करते हैं, तो आपका आंसर होगा यस या नो। तो अब हम उसको जब हम नंबर में असाइन कर देंगे, यानी कि अगर आपने यस बोला है तो हम उसको वन कर देंगे और नो बोला है तो हम उसको टू कर देंगे। तो that is measurement. Clear. तो मेजरमेंट करते क्यों हैं, क्योंकि भाई बट ऑब्वियस बात है कि ये जो है स्टैटिस्टिकल एनालिसिस में जो है हेल्प करता है। तो facilitate further statistical analysis of data obtained. And दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ कि number facilitate the communication of measurement rule and result, यानी कि ये नंबर जो है हेल्प करता है कि हम आसानी से रूल्स और रिजल्ट्स को कम्युनिकेट कर सकें। तो स्टैटिस्टिकल एनालिसिस में रूल्स और रिजल्ट्स को कम्युनिकेट करने में मेजरमेंट हेल्प करता है, इसलिए हम जो है मेजरमेंट करते हैं। स्केलिंग में क्या होता है, स्केलिंग में एक कंटिनम तैयार किया जाता है, यानी कि वहाँ पे एक कंटिनम तैयार होता है, उस कंटिनम पे जो है मेजर करते हैं ऑब्जेक्ट्स को, जबकि मेजरमेंट में हम एक्चुअल असाइनमेंट कर देते हैं नंबर को, यानी कि आप यस बोले हैं तो वन, नो बोले हैं तो टू। क्लियर। और स्केल में क्या होता है कि strongly agree, agree, disagree, neutral, यानी कि वहाँ पे स्केल होता है, स्केल पे मेजरमेंट कर रहे हैं तो वो स्केलिंग होता है। तो मेजरमेंट और स्केलिंग के बीच में आपको डिफरेंस पता होना चाहिए। तो अब बात कर लें कि level of measurement या फिर Measurement Scales. तो नॉर्मली जो है four level of measurement scales होते हैं या फिर असाइनिंग नंबर्स के मेथड होते हैं, यानी कि method of assigning numbers to characteristics of object और event. There are four method, nominal scale, ordinal scale, interval scale and ratio scale. इन चार टेक्निक से हम जो है मेजरमेंट कर सकते हैं, नंबर असाइन कर सकते हैं किसी भी कैरेक्टरिस्टिक्स ऑब्जेक्ट या इवेंट्स के कैरेक्टरिस्टिक्स को। तो सबसे पहले है Nominal Scale. तो Nominal Scale में क्या होता है कि यहाँ पे सिर्फ जो Nominal यानी नेम, Nominal क्या है, Nominal यानी सिर्फ नेम, यानी कि हम यहाँ पे सिर्फ कैटेगराइज करते हैं, यानी कि आप उसको आइडेंटिफाई कर सकें, इसीलिए यहाँ वहाँ पे हम नंबर्स में उसको मेजर करते हैं। तो in this number serve as a tag और लेबल्स टू आइडेंटिफाई और classify in object. The nominal scale does not express any value और रिलेशनशिप बिटवीन वेरिएबल। यानी कि यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे जो स्केल होता है, यहाँ पे जो भी हम नंबर असाइन करते हैं वो कोई भी रिलेशनशिप या कोई वैल्यू नहीं शो करता है। यानी कि आपका एज नहीं बताएगा कि एज ट्वेंटी है, एज थर्टी है, वो नहीं बताएगा। यहाँ पे Nominal सिर्फ कैटेगराइज करने के लिए, यानी कि आप मेल हैं तो हमने वन कर दिया, आप फीमेल हैं तो हमने आपको टू कर, टू नंबर दे दिया। तो जब भी हम टू बोलेंगे तो जेंडर के बारे में हम टू बोलेंगे तो फीमेल, वन बोलेंगे तो मेल। इस तरीके से हम जो आइडेंटिफाई करते हैं। तो जैसे कि आप यहाँ पे एग्जाम्पल देख सकते हैं, what is your hair colour, तो अगर आपने वन बोला तो हम समझेंगे कि आप ब्राउन कलर के हैं, हेयर ब्राउन कलर के हैं। अगर आपने टू बोला तो हम समझेंगे कि ब्लैक। तो यहाँ पे सिर्फ हम कैटेगराइज करने के लिए, आइडेंटिफाई करने के लिए, क्लासीफाई करने के लिए इस स्केल का यूज़ किया जाता है, that is nominal scale. Yes बोला तो वन, नो बोला तो टू। तो ये सिर्फ कैटेगराइज करता है। यहाँ पे आप एग्जैक्ट ये नहीं बता सकते कि हाँ यही डेटा होगा, ये एब्सोल्यूट ज़ीरो नहीं होता है। क्लियर। तो जब भी आप ऐसा डेटा देखेंगे जहाँ पे सिर्फ कैटेगराइजेशन के आइडेंटिफिकेशन के लिए जो है नंबरिंग की गई है तो वो Nominal Scale कहलाता है। नेक्स्ट स्केल है दैट इज Ordinal Scale. तो यहाँ पे नाम से क्लियर होगा, Ordinal में क्या होता है, ऑर्डर, यानी Nominal भी होगा प्लस ऑर्डर भी होगा, यानी कि एक सीक्वेंस होगा। Reports the ranking and ordering of the data without actually establishing the degree of variation between them, यानी कि कितना वेरिएशन है उनके बीच में ये नहीं पता है, लेकिन हाँ हमें ये पता है कि हाँ इसके बाद ये आएगा, इसके बाद ये आएगा। जैसे आप देखते हैं कि, अ, स्कूल्स में रैंकिंग दी जाती है कि first position, second position, third position, तो वहाँ पर रैंक तो आपको पता चल गया, लेकिन यहाँ पे ये एग्जैक्टली नहीं पता चलेगा कि कितने से है, वेरिएशन कितना है ये नहीं पता। हाँ फर्स्ट है, सेकेंड है, थर्ड है। अब फर्स्ट और सेकेंड के बीच में पॉइंट नाइन का या पॉइंट वन का जो है डिफरेंस है या फिर टेन परसेंट का डिफरेंस है, तो वो डिफर करता है। यहाँ पे ये चीज़ नहीं पता, लेकिन हाँ यहाँ पे आपको ऑर्डर पता चल जाएगा। तो ordinal indicates order, ranking of high school students है first, third, fourth, tenth, nth position, ठीक। तो student scoring ninety nine out of hundred would be the first rank, another student scoring ninety two out of hundred would be the third and so on so forth. तो इस जगह से जो है आप रैंक कर सकते हैं। तो Ordinal Scale का यूज़ कहाँ किया जाता है, जहाँ पे आपको रैंकिंग करनी होती है, यानी कि आपको दिखाना होता है कि हाँ ये पहले पे है, ये सेकंड पोजीशन में, थर्ड पोजीशन पे है, तो वो Ordinal Scale कहलाता है। नेक्स्ट स्केल है आपका जो है Interval Scale. तो यहाँ पे क्या है, एक Interval आपको पता चलेगा कि हाँ इन दोनों के बीच में डिफरेंस है, लेकिन आप उसको एग्जैक्ट मीटर नहीं कर पाएंगे कि कितना डिफरेंस है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं customer satisfaction is key to organisational growth. तो अब आपसे यहाँ पे क्वेश्चन पूछा कि अब आपको यहाँ पे मेजर करना है, तो अब अगर आप कंप्लीटली एग्री कहते तो वन, समवॉट एग्री कहते तो टू, न्यूट्रल कहते तो थ्री, लेकिन अब यहाँ पे देखेंगे तो कितना एग्री है कितना डिसएग्री है ये आप यहाँ पे मेजर नहीं कर सकते हैं। लेकिन हाँ ये आप डिफरेंस मेजर कर सकते हैं, हाँ ये कंप्लीटली एग्री है और ये कंप्लीटली डिसएग्री है, ये चीज़ मेजर कर सकते थे। Interval scale, and interval scale contains all the information of an ordinal scale, यानी कि जो भी Ordinal Scale बताता है वो सारी चीज़ें यहाँ पे होंगी, लेकिन ये अलाउ करता है कि आप कंपेयर भी कर सकें डिफरेंस या डिस्टेंस बिटवीन दी एट्रीब्यूट्स, यानी कि कोई एट्रीब्यूट्स में क्या डिफरेंस है क्या डिस्टेंस है वो आप यहाँ पे कंपेयर कर सकते हैं। क्लियर। तो यहाँ पे एब्सोल्यूट ज़ीरो नहीं होता, does not have true zero, यानी कि ज़ीरो डिग्री टेम्परेचर कहेंगे अगर हम तो इसका मतलब ये नहीं होगा कि टेम्परेचर ज़ीरो है, यानी टेम्परेचर है ही नहीं। टेम्परेचर तो तब भी होगा, ज़ीरो डिग्री को क्या कहते हैं, फ्रीजिंग पॉइंट, यानी कि उस पर बर्फ़ जम जाते हैं। तो ऐसा नहीं है कि ज़ीरो डिग्री टेम्परेचर कहते हैं तो टेम्परेचर खत्म हो गया, टेम्परेचर है ही नहीं है, लेकिन हाँ उसको हम मेज़र कर रहे हैं स्केल पे, फ़ारेनहाइट स्केल, सेल्सियस स्केल। तो ये स्केल होता है, जैसे सी जी पी आपका मेज़र किया जाता है, तो सी जी पी ए क्या है, स्केल है, यानी कि अगर ज़ीरो सी जी पी आ जाते हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि आपके सभी सब्जेक्ट्स में ज़ीरो मार्क्स आए हैं, आपके मार्क्स होंगे लेकिन सी जी पी ए के स्केल पे आपके ज़ीरो हैं। तो ये Interval Scale है, तो एग्जैक्ट आपको नहीं बताएगा लेकिन हाँ आपको डिफरेंस बता देगा। तो only feel the difference but can not justify it. तो Interval Scale यानी कि आपको Nominal की कैरेक्टरिस्टिक्स भी होंगी, Ordinal की भी कैरेक्टरिस्टिक्स होंगी, प्लस Interval यानी कि आपको कंपेयर भी कर सकते हैं आप यहाँ पे कि डिफरेंस या डिस्टेंस क्या है एट्रीब्यूट्स के बीच में। और लास्ट में आता है Ratio Scale. तो Ratio Scale ये क्या है, simple highest level of measurement scale, और ये एग्जैक्ट वैल्यू बताता है, ये ट्रू ज़ीरो होता है, यानी एब्सोल्यूट ट्रू ज़ीरो होता है। यानी कि अगर आप कहते हैं कि आपके पास ज़ीरो मनी है तो यानी कि आपके पास ज़ीरो मनी यानी कि आपके पास एक भी पैसा नहीं है। ये नहीं मानेंगे कि हाँ आप ज़ीरो बोले तो यानी कि आप कुछ तो कुछ, कुछ ना कुछ तो होगा, नहीं, ज़ीरो मतलब कि ज़ीरो, ठीक। दैट इज़ हाइट, आपका हाइट कितना है तो सेवन फुट यानी कि सेवन फुट, यानी कि सात से आठ फुट नहीं, सेवन फुट। आप यहाँ पे एग्जैक्ट फिगर बताते हैं, जस्टिफाई द डिफरेंस, आप यहाँ पे डिफरेंस जस्टिफाई भी कर सकते हैं। सपोज करिए कि ए, एक, एक किसी ऑब्जेक्ट के वजन टू के जी है, दूसरे ऑब्जेक्ट का वजन फोर के जी है, तो आप यहाँ पे कंपेयर कर सकते हैं एग्जैक्टली कि कितना ज़्यादा है, टू से फोर यानी कि दुगना है। तो ये चीज़ आप यहाँ पे बता सकते हैं। तो example of ratio scales include weight, length, time, age, ये सारी चीज़ें क्या है, ये Ratio Scale के हैं। आप एग्जैक्ट बताएंगे दो के जी है, टू पॉइंट फाइव के जी है, थ्री पॉइंट फोर के जी है, तो इस तरीके से एग्जैक्टली आप यहाँ पे बताते हैं। तो ये Ratio Scale होता है। तो ये चार टाइप के Measurement Scales होते हैं, nominal, ordinal, interval and ratio scale. तो होप आपके डाउट क्लियर होंगे। Wish you all the best, keep watching.